नमस्कार, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। पहली बड़ी खबर की बात तो तीन अप्रैल से मिलेगी गर्मी से राहत, छाए रहेंगे बादल, इन जगहों पर हो सकती है बारिश। झारखंड में पिछले कई दिनों से अधिकतम तापमान में हो रही वृद्धि और लू से लोगों को तीन अप्रैल से राहत मिलने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक एसी मंडल ने कहा है कि दो अप्रैल तक झारखंड के सभी हिस्सों, खासकर गढ़वा, पलामू, चतरा, कोडरमा, गिरिडीह आदि इलाकों में भीषण लू चलने की संभावना है। इसे लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट भी जारी किया है। वहीं फसलों में सिंचाई की व्यवस्था बहाल रखने की सलाह दी गई है। मौसम वैज्ञानिक श्री मंडल ने बताया है कि तीन अप्रैल को झारखंड के देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहिबगंज, पलामू आदि इलाके में आकाश में बादल छाए रहेंगे, जबकि कहीं-कहीं हल्की बारिश भी हो सकती है। ऐसा उत्तर प्रदेश में बन रहे साइक्लोनिक सर्कुलेशन का टर्फ लाइन छत्तीसगढ़ होते हुए तमिलनाडु की ओर बढ़ने से संभव हो रहा है। इसका असर झारखंड में भी पड़ने की पूरी संभावना है। इससे रांची और आसपास में भी हल्के बादल छाए रहेंगे। अगली बड़ी खबर की बात करें तो लोक आस्था के साथ खिलवाड़ बंद हो, दीपक। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष शाह सांसद दीपक प्रकाश ने राज्य सरकार द्वारा सरहुल और रामनवमी की शोभा यात्रा में संख्या व डीजे बजाने को लेकर लगाए गए प्रतिबंधों पर कड़ी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि सरहुल और रामनवमी झारखंड की जन भावनाओं से जुड़ा पर्व है। यह उल्लास और उत्साह के साथ जन भागीदारी से मनाए जाने वाला पर्व है। ऐसे में सरकार द्वारा बाजा बजाने से रोकने, भीड़ की संख्या को सौ तक सीमित किए जाने का निर्णय अव्यवहारिक और जन विरोधी है। उन्होंने कहा है कि सरकार के ऐसे तुगलकी फरमान से जनता उब चुकी है। अगली बड़ी खबर की बात तो रांची में जाम से मिलेगी मुक्ति, दो माह में शुरू होगा रातू एलिवेटेड रोड का निर्माण। रातू रोड में एलिवेटेड रोड बनाने का रास्ता पूरी तरह से साफ हो गया है और इसके लिए टेंडर भी फाइनल हो गया है। इसका काम हरियाणा की company KCC Buildcon private limited को दिया गया है। चूंकि इस प्रोजेक्ट के लिए अस्सी प्रतिशत जमीन उपलब्ध है, ऐसे में इसका काम दो माह में शुरू हो जाएगा। इस प्रोजेक्ट के लिए नागा बाबा खटाल के पास राजभवन की थोड़ी जमीन लेनी होगी, वहीं जाकिर हुसैन पार्क की भी जमीन लेनी होगी। इसकी प्रक्रिया शुरू की गई है। वहीं इटकी रोड और कुछ जगहों पर जमीन लेनी थी, इसके लिए पूर्व में ही कार्रवाई कर ली गई थी। काम शुरू करने से पहले ट्रैफिक की स्थिति का आकलन कराया जाएगा। कंपनी दो सौ इक्यानवे करोड़ रुपए में एलिवेटेड रोड का निर्माण कराएगी। अगली बड़ी खबर की बात को तो लातेहार मुठभेड़ में मौत की सीआईडी जांच का आदेश। लातेहार के सदर थाना क्षेत्र के हेसलबार गांव के निकट जंगल में बीते शनिवार को पुलिस और टीपीसी उग्रवादियों के बीच हुई मुठभेड़ की जांच सीआईडी करेगी। मुठभेड़ में टीपीसी के तीन उग्रवादियों की मौत हुई थी। घटना के बाद इस संबंध में स्थानीय पुलिस ने टीपीसी के तीन मृत उग्रवादियों समेत अज्ञात उग्रवादियों के खिलाफ सदर थाना में एफआईआर दर्ज की थी।
मारे गए उग्रवादियों की पहचान चतरा के कुंडा थाना क्षेत्र के पिंजनी पोटम गांव निवासी जोनल कमांडर जितेंद्र यादव, मानिका थाना क्षेत्र के डोकी गांव निवासी एरिया कमांडर चंचल सिंह और एक अन्य उग्रवादी के तौर पर की गई थी। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के निर्देश पर सीआईडी अब इस केस को टेक ओवर करेगी। सीआईडी के मानवाधिकार शाखा के इंस्पेक्टर स्तर के अधिकारी के नेतृत्व में टीम जो है मुठभेड़ केस की जांच करेगी। खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। अगली बड़ी खबर की बात तो राहत भरी खबर, रांची में आज नहीं बढ़े पेट्रोल डीजल के दाम। पेट्रोल डीजल की कीमतों में लगातार नौ दिनों की तेजी के बाद नए वित्त वर्ष यानी अप्रैल माह का पहला दिन आम लोग के लिए राहत लेकर आया। आज यानी शुक्रवार एक अप्रैल को पेट्रोल और डीजल के मूल्य में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। राजधानी के पेट्रोल पंपों पर आज भी पेट्रोल एक सौ पाँच रुपये चार पैसे और डीजल की कीमत अंठानवे रुपये छब्बीस पैसे प्रति लीटर की दर से उपलब्ध है। आपको याद दिला दें कि बीते कल यानी गुरुवार को रांची में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में क्रमशः बिरासी और चौरासी पैसे की वृद्धि की गई थी। इस प्रकार पिछले हफ्ते के मंगलवार से अब तक पेट्रोल कीमत में छह रुपये बावन पैसे और डीजल के मूल्य में छह रुपये सत्तर पैसे की वृद्धि हो गई है। हालांकि पेट्रोल और डीजल के रेट में या जो जो है ठहराव अस्थायी है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो जमीन विवाद में दो गुटों में मारपीट, एक को लगी गोली। महुदा थाना क्षेत्र के धनबाद बोकारो मुख्य मार्ग स्थित भरोगिया में पुरानी रंजिश और जमीन विवाद में गुरुवार की रात दो गुटों के बीच जमकर मारपीट और पत्थरबाजी हुई। घटना में गोली चलने की भी जानकारी सामने आ रही है। बताया जा रहा है कि लगभग दो माह पूर्व एक होटल में दोनों पक्ष के बीच जमकर मारपीट हुई थी। इसी क्रम में गुरुवार को भी दोनों गुट आपस में भिड़ गए। दो गुट का झगड़ा दो समुदायों के झगड़े में तब्दील हो गया। बागमारा बीडीओ सीओ घटनास्थल पर देर रात तक जमे रहे। वहीं दूसरी ओर महुदा, कतरास सहित कई थाने की पुलिस घटनास्थल पर पहुंचकर कैंप की हुई थी। जिले से भी अतिरिक्त पुलिस बल जो है मंगाई गई थी। अनहोनी की आशंका के मद्देनजर इलाके को पुलिस छावनी में तब्दील कर दिया गया है। इस झड़प में दोनों ओर से कई लोगों के घायल होने की सूचना है। एक को गोली लगने की बात सामने आ रही है। एक महिला भी घायल है। घायलों को इलाज के लिए Dhanbad S N M M C H लाया गया है। मौके पर पहुंची पुलिस ने लोगों को समझा बुझाकर स्थिति को नियंत्रण में कर लिया है। फिलहाल स्थिति नियंत्रण में है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो कोविड से पढ़ाई के नुकसान के आकलन के लिए हुई परीक्षा। राज्य में कोविड से बच्चों की पढ़ाई के हुए नुकसान के आकलन के लिए गुरुवार को राज्य भर में विशेष परीक्षा हुई। परीक्षा में तीसरी से सातवीं कक्षा तक के विद्यार्थी शामिल हुए। परीक्षा में लगभग 26 लाख विद्यार्थियों को शामिल होना था। झारखंड शिक्षा परियोजना को जिलों से दी गई जानकारी के अनुसार लगभग पचासी फीसदी विद्यार्थी परीक्षा में शामिल हुए। पांचवीं से सातवीं कक्षा तक के विद्यार्थियों की परीक्षा ओएमआर सीट पर हुई, जबकि तीसरी और चौथी कक्षा के बच्चों की परीक्षा उत्तर पुस्तिका पर हुई। तीसरी से पांचवी कक्षा तक के विद्यार्थियों को 40-40 प्रश्न पूछे गए थे, जबकि छठी से सातवीं कक्षा के विद्यार्थियों को 50-50 प्रश्न पूछे गए थे। रिजल्ट अप्रैल के अंत तक जारी किया जाएगा। परीक्षा के आधार पर बच्चों के शैक्षणिक स्तर में सुधार को लेकर आगे की कार्य योजना तैयार की जाएगी। बच्चों के लिए स्पेशल क्लास संचालित किया जाएगा। अगली बड़ी खबर की बात तो पंद्रह साल से अधिक पुरानी गाड़ियों का रिन्यूअल महंगा, आज से बढ़ी दर पर देना होगा टोल टैक्स। राज्य में पंद्रह साल से अधिक पुराना वाहन चलाना अब महंगा पड़ेगा। Renewal of registration fees, inspection fees और व्यावसायिक वाहनों के लिए फिटनेस चार्ज महंगा कर दिया गया है। बढ़ी हुई दर एक अप्रैल 2022 यानी आज शुक्रवार से लागू हो गई है। इसके अलावा tax, green tax, MV tax और जीएसटी का चार्ज अलग है। हालांकि इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। मिली जानकारी के अनुसार 15 साल से अधिक दोपहिया वाहनों के लिए रिन्यूअल ऑफ रजिस्ट्रेशन फीस तीन सौ रुपये की जगह एक हज़ार रुपये और इंस्पेक्शन फीस दो सौ रुपये की जगह चार सौ रुपये लगेगी। इसके अलावा कार के लिए रिन्यूअल ऑफ रजिस्ट्रेशन फीस छः सौ रुपये की जगह पाँच हज़ार रुपये लगेगा। वहीं इंस्पेक्शन फीस चार सौ रुपये की जगह आठ सौ रुपया लगेगी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो नवरात्र स्पेशल थाली, कल से ट्रेनों में नवरात्र स्पेशल थाली बिना लहसुन प्याज का होगा खाना। शनिवार से नवरात्र शुरू हो रहा है। इसे देखते हुए रेलवे और आईआरसीटीसी की ओर से ट्रेन यात्रियों के लिए सात्विक भोजन और नाश्ते की तैयारी की गई है। यात्रियों को ऑन डिमांड नवरात्र स्पेशल थाली उपलब्ध कराई जाएगी। यह व्यवस्था चैत्र नवरात्र तक मिलेगी। थाली में शाकाहारी भोजन मिलेगा, यहाँ तक कि बिना लहसुन प्याज के बना खाना भी परोसा जाएगा। सामान्य नमक की जगह सेंधा नमक का इस्तेमाल किया जाएगा। नवरात्र स्पेशल थाली की कीमत एक सौ पच्चीस रुपये से दो सौ रुपये के बीच रखी है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो पुलिस कर्मियों को ट्रेनिंग अवधि में 20 दिनों का क्षतिपूर्ति अवकाश। झारखंड पुलिस में चतुर्थ वर्ग से लेकर इंस्पेक्टर रैंक के पुलिस कर्मियों को 20 दिनों का क्षतिपूर्ति अवकाश पहले की तरह मिलेगा। गृह विभाग से मार्गदर्शन मिलने के बाद पुलिस मुख्यालय ने आदेश जारी किया है। उक्त पुलिस कर्मियों को दो साल से ट्रेनिंग के दौरान ना तो एक माह का अतिरिक्त वेतन और न ही 20 दिनों का क्षतिपूर्ति अवकाश मिला है, जबकि गृह विभाग द्वारा पूर्व में जारी आदेश में ट्रेनिंग वाले पुलिस कर्मियों के संबंध में साफ निर्देश नहीं होने के कारण ऐसा हुआ। झारखंड पुलिस मेंस एसोसिएशन के प्रांतीय अध्यक्ष राकेश कुमार पांडे ने कहा है कि ट्रेनिंग के दौरान दो साल से जिन पुलिस कर्मियों को ना तो एक माह का अतिरिक्त वेतन मिला है और ना ही बीस दिनों का क्षतिपूर्ति अवकाश मिला है, वैसे लोगों को अब राहत दी जाएगी। लेकिन दो वर्ष का चालीस दिनों का जो अवकाश उन लोगों को नहीं मिला है, उन्हें हर वर्ष दस दस दिनों की अतिरिक्त छुट्टी देकर समायोजित किया जाए। वहीं वार्ता में सरकार के स्तर पर सभी पुलिसकर्मियों को बीस दिनों का क्षतिपूर्ति अवकाश देने का भरोसा दिया गया था, वह भी लागू हो। अगली बड़ी खबर की बात तो अल्पसंख्यक विद्यार्थियों के लिए खोले जाएंगे छह आवासीय विद्यालय।
राज्य के अल्पसंख्यक विद्यार्थियों के लिए छह आवासीय विद्यालयों का निर्माण किया जाएगा। कल्याण विभाग ने विद्यालय निर्माण व संचालन को लेकर संकल्प जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि एक विद्यालय पूर्व से निर्मित है, जबकि छह विद्यालयों का निर्माण होना है। सात विद्यालयों का संचालन किया जाएगा, इसके लिए राशि भी आवंटित कर दी गई है। एकलव्य विद्यालय के तर्ज पर ही सभी प्रमंडल में एक एक व संताल परगना में दो विद्यालय संचालित होंगे। विद्यालय भवन निर्माण के लिए जो है प्रकलन झारखंड राज्य भवन निर्माण निगम लिमिटेड की ओर से तैयार किया गया है। एक विद्यालय के निर्माण पर पंद्रह दशमलव एक नौ करोड़ रुपए खर्च होंगे। अगली बड़ी खबर की बात तो नगर निगम का टैक्स काउंटर अगले आदेश तक के लिए बंद। धनबाद नगर निगम का टैक्स काउंटर शुक्रवार से अगले आदेश तक के लिए बंद हो गया है। नए वित्त वर्ष में प्रॉपर्टी टैक्स बढ़ाने की तैयारी है, इसको लेकर ही सॉफ्टवेयर अपडेट किया जा रहा है। नए नियम के अनुसार अब जमीन के सर्किल रेट के अनुसार ही प्रॉपर्टी टैक्स का निर्धारण किया जाएगा। सूडा के निदेशक अमित कुमार ने सभी नगर निकायों को पत्र लिखकर एक अप्रैल से टैक्स काउंटर बंद करने का निर्देश दिया है। निदेशक ने कहा है कि पंद्रहवें वित्त आयोग एवं अमृत जो है अनिवार्य शहरी सुधार के तहत सर्किल रेट के आधार पर टैक्स का निर्धारण करना है। एक अप्रैल से प्रॉपर्टी टैक्स का कलेक्शन बंद रहेगा। निगम के टैक्स काउंटर के साथ ऑनलाइन भी बंद रहेगा।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।